Basel norm के पार्ट टू में आपका स्वागत है। यदि आपने हमारा पार्ट वन नहीं देखा है बेसल नॉर्म से संबंधित तो उसे पहले आप अवश्य देख लें, तभी आपको पार्ट टू समझ में आएगा। पार्ट वन में हमने ये डिस्कस किया था कि बेसल में आखिर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो क्या है, रिस्क वेट असेट क्या है, मिनिमम कैपिटल स्टैंडर्ड क्या है, और आ, उसके आगे हम इस पे डिस्कस करेंगे। मैंने आपको मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट के बारे में बता दी है और उससे संबंधित कुछ चीज़ें हैं जो आपको और जानना ज़रूरी है, तो उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। कैपिटल स्टैंडर्ड के तहत क्या डिफरेंट अप्रोच लगाए गए हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ रिस्क के लिए कैसे हम उसको कैलकुलेट करते हैं, इस वीडियो में यहीं से हम स्टार्ट करेंगे। जैसे कि आप देखिए, क्रेडिट रिस्क को हम जो फॉलो करते हैं वो दो तरीके से हो सकता है, या तो स्टैंडर्ड अप्रोच से होगा या इंटरनल रेटिंग बेस्ड अप्रोच होगा। इंटरनल रेटिंग बेस्ड अप्रोच में दो अप्रोच माने जाते हैं, एक फाउंडेशन अप्रोच होता है और दूसरा एडवांस अप्रोच होगा। लेकिन क्रेडिट रिस्क में हम जो आरबीआई के द्वारा सब प्रिस्क्राइब किया गया है वो हमारा है स्टैंडर्ड अप्रोच। स्टैंडर्ड अप्रोच का मतलब है कि एक स्टैंडर्ड दे दिए गए हैं, सारे जो जितने भी असेट हमारे हैं उसका एक रिस्क वेट दे दिया गया है और रिस्क वेट के हिसाब से ये असाइन किए गए हैं कि उसमें रिस्क वेट कि जितना भी दिया गया है उसके हिसाब से रिस्क वेट हमारा असेट होगा और वही रिस्क हमारा इन्वॉल्वमेंट होगा। जो हमारा दूसरा है वो है मार्केट रिस्क। मार्केट रिस्क में जो है वो दो अप्रोच होते हैं, एक स्टैंडर्ड अप्रोच और एक internal model method. Standard approach में दो तरह की चीज़ें होती है, एक ड्यूरेशन मेथड और दूसरा मैच्योरिटी मेथड। तो आप देखिए, मार्केट रिस्क हम जब भी बात करते हैं तो इन्वेस्टमेंट से संबंधित होता है, तो इन्वेस्टमेंट या तो मैच्योरिटी के लेवल पे होगा या कितने समय का है, कितने ड्यूरेशन का है वो होगा। तो आप देखिए, आरबीआई ने जो हमारे पास प्रिस्क्राइब किया है वो है स्टैंडर्ड अप्रोच। मतलब यह है कि क्रेडिट रिस्क और मार्केट रिस्क दोनों निकालने के लिए स्टैंडर्ड अप्रोच ही चाहिए, लेकिन मार्केट रिस्क के लिए स्टैंडर्ड अप्रोच के साथ ड्यूरेशन मेथड ही यूज किए जाते हैं। इसके अलावा जो हमारे ऑपरेशनल रिस्क होते हैं, ऑपरेशनल रिस्क के को निकालने के लिए बेसिक इंडिकेटर अप्रोच है और दूसरा जो है स्टैंडर्ड अप्रोच है। तो उसके लिए जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने प्रिस्क्राइब किया है वो है बेसिक इंडिकेटर अप्रोच। मतलब उन्होंने एक बेस फिगर हमें दे दिया है कि इतना परसेंट जो है आप कैलकुलेट कर लीजिए ऑपरेशनल रिस्क के लिए और उसके हिसाब से ही हम जो कैपिटल स्टैंडर्ड है वो निकालते हैं। तो ये तीन अप्रोच हमारे पास दिए गए हैं, क्रेडिट रिस्क के लिए स्टैंडर्ड अप्रोच, मार्केट रिस्क के लिए standard approach of duration method और ऑपरेशनल रिस्क के लिए बेसिक इंडिकेटर अप्रोच।
अब हम चर्चा करेंगे रिस्क वेट असेट जो है वो ड्यू टू क्रेडिट रिस्क, ये क्या होते हैं। मतलब क्या है कि जो बुक वैल्यू होती है उसको हम मल्टी मल्टीप्लाई करते हैं जो रिस्क वेट दिया गया जाता है उस असेट से, और वो जो रिस्क वेट असेट के असाइन किए गए हैं वो है हमारा, जब वो रिस्क वेट है हमारा आरबीआई के द्वारा प्रिस्क्राइब किया गया। इसको दो अप्रोच के तरह पदार्थ की निकाले जा सकते हैं, जिसके बारे में मैंने पहले चर्चा की है, स्टैंडर्डाइज अप्रोच या internal rating based approach. Standardise approach जो होते हैं उसमें जो आरबीआई ने रेंज प्रिस्क्राइब किया है वो जीरो से लेकर 625% तक का हो सकता है। जहां पर ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्वमेंट है वहां 625% हो सकता है। मतलब क्या है कि 9% का जो थ्रेशोल्ड लिमिट है उसका 625%, मतलब आप ये देखिए कि 57, 9 का यदि आप 625% निकालते हैं तो 57% आता है। मतलब यदि आप एक सौ रुपये फाइनेंस कर रहे हैं तो 57 रुपीज आपको कैपिटल के रूप में रखा जा सकता है यदि रिस्क वेट 625% है तो। Risk weight for sovereign interbank and corporate exposure are based on external credit rating. इसका मतलब ये है कि जो सॉवरेन इंटरबैंक या क्रेडिट एक्सपोजर है वहां पर एक्सटर्नल क्रेडिट रेटिंग के हिसाब से उसका दिया जाता है। मतलब वो ए है, डबल ए है, ट्रिपल ए है, ए, ए प्लस है, जो भी रेटिंग दी गई है उसके हिसाब से उसके रिस्क वेट असाइन किए गए हैं। मान लीजिए कि यदि ए प्लस है तो वहाँ इसमें 20% है, इसी तरह से जो भी रेटिंग घटते जाती है 50% है, 100% है, इस या 125% है, उस हिसाब से ये वेट रिस्क वेट असाइन किए जाते हैं क्रेडिट रिस्क के लिए। अब हम चर्चा करेंगे क्रेडिट रिस्क मिटिगेंट्स। मतलब क्या है कि ऐसे आइटम भी है जो कि रिस्क को कम करता है। मिटिगेंट मतलब क्या है, उसको जिससे कि वो रिस्क की कम होता है। जैसे कि आप देखिए क्रेडिट रिस्क मिटिगेंट हम किसको कहते हैं, सिक्योरिटी और credit guarantee, credit enhancement available to reduce the credit risk, जो कि हमारे पास ऐसी कोई चीज़ें अवेलेबल है जिससे कि कम होती है। जैसे कि आप देखिए कि आपके पास यदि कोई असेट अवेलेबल है उससे संबंधित, आपके पास एफडीआर अवेलेबल है, तो ये सारे जो है आपके क्रेडिट रिस्क मिटिगेंट्स हैं। मतलब इसको हम कैसे कैलकुलेट करके करते हैं, इसको कैलकुलेट करने के लिए न, अ, क्या करेंगे कि amount of credit outstanding is reduced by amount of credit risk mitigants and net amount is multiplied by risk weight. मतलब क्या है कि यदि कोई हमारा, हमारा एक लाख रुपए का कोई, अ, हमने एडवांस किया हुआ है और उस एडवांस में ऐसे हमारे पास कोई, अ, एफडीआर अवेलेबल है चालीस हज़ार का, तो हमारे पास साठ हज़ार ही सिर्फ एक्सपोजर बच गया और साठ हज़ार में जो भी रिस्क वेट असेट है उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमारा, अ, जो रिस्क वेट असेट होगा। तो ये हमारा होता है कि जो भी आइटम है वो हमारे क्रेडिट रिस्क को कम करता है। तो इसमें आप देखिए कि जैसे कैश हो सकता है, गोल्ड हो सकता है, बैंक का कोई टर्म डिपॉजिट है, केवीपी आफ्टर लॉकिंग पीरियड, और लॉकिंग पीरियड के अंदर यदि केवीपी है तो नहीं माना जाता है। इसके अलावा जो एलआईसी पॉलिसी है सरेंडर वैल्यू का, वो भी माना जाता है। Debt security with risk weight not exceeding 100 percent, कोई डेट सिक्योरिटी है जिसमें कि रिस्क वेट 100 परसेंट से ज़्यादा नहीं होता है। इसके अलावा जो सेबी अप्रूव्ड म्यूचुअल फंड है या equity share in stock indices है, ये भी हमारे क्रेडिट रिस्क मिटिगेंट होते हैं। दोस्तों ये आपको याद रखना जरूरी है कि एनएससी वो कभी भी जो है रिस्क मिटिगेंट नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें फोरक्लोज की व्यवस्था नहीं है, इसलिए एनएससी को हम कभी भी इसमें क्रेडिट रिस्क मिटिगेंट में नहीं मानते हैं। अब इसमें एक वर्ड आता है कि हेयर कट। हेयर कट को कट किसको कहते हैं? हेयर कट का मतलब ये होता है ये टाइप ऑफ मार्जिन है, मतलब credit risk mitigant will be valued after deducting the prescribed hair cut. मतलब क्या है कि यदि किसी चीज में कितना प्रिस्क्राइब किया गया है उसके हिसाब से वो दिया जाता है। जैसे कि एफडीआर है, केवीपी है, surrender value of LIC policies है, इसमें कोई भी हेयर कट नहीं है। मतलब कि यदि एक लाख रुपए का एफडीआर है और चालीस हमने लोन यदि दो लाख का लिया हुआ है तो एक लाख रुपये हमारा टोटली रिड्यूस हो जाएगा, उसमें कुछ भी कम करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि गोल्ड या मेन इंडेक्स एंटिटी है कोई अवेलेबल, मतलब यह है कि यदि एक लाख रुपये का गोल्ड है तो उसमें 15 परसेंट हेयर कट है, मतलब पंद्रह हजार रुपये उसमें कम कर देंगे। और जब हम घटाने की बात करते हैं तो यदि हमारा दो लाख का लोन है तो पचासी हजार ही हम माइनस कर पाएंगे, क्योंकि पंद्रह परसेंट का उसमें हेयर कट है। जो नेक्स्ट है वो है ऑपरेशनल रिस्क हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। Risk weight asset due to operational risk. इसमें देखिए तीन अप्रोच हमारे पास है, basic indicator approach, standardise approach और एडवांस मेजरमेंट अप्रोच। आरबीआई ने प्रिस्क्राइब किया है कि बेसिक इंडिकेटर अप्रोच के तहत ही बैंक अपना ऑपरेशनल रिस्क कैलकुलेट करेगा। इसके तहत क्या किया है कि बैंक को दे दिया कि वो अपना जो इक्वल मतलब average of previous three years positive annual gross income है, जो पॉजिटिव एनुअल ग्रॉस इनकम है उसका 15 परसेंट वो ऑपरेशनल रिस्क के लिए रख देगा और उसको एक अल्फा फैक्टर मान दिया गया, मतलब 15 परसेंट उसका वो निकाल लेगा। Average of previous three years positive annual gross income, यदि किसी साल में निगेटिव ग्रॉस इनकम रहा है, मतलब लॉस में वो रहा है बैंक, तो इसके इस केस में वो जो ग्रॉस इनकम है वो एक्सक्लूड हो जाएगा, ऊपर भी और नीचे, मतलब न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में, दोनों में वो हटा दिए जाएंगे। अब आप देखिए कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए हम क्या करेंगे कि annual positive income of three years into fifteen percent divided by number of year which gross income is positive, मतलब जितना नंबर ऑफ ईयर है उसको हम उससे डिवाइड करें। मतलब क्या है कि यदि आप मान लेते हैं कि ग्रॉस इनकम ऑफ कोई कंपनी है एक्स वाई जेड, उसके दो ईयर का एक साल 800 है, दूसरे साल ग्यारह सौ, एक हज़ार है, मतलब 1800 है, तो टोटल ग्रॉस इनकम कितना हुआ वो 1800 हुआ, लेकिन जो एवरेज है उसका वो 900 हो गया। अब 900 का 15% वो कैपिटल चार्ज के रूप में रखेगा, मतलब क्या है, 15% ऑफ 900 मतलब 135 करोड़ वो जो है ऑपरेशनल रिस्क के रूप में रखा जाएगा। अब यहाँ पर यदि आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि यदि किसी capital charge on operational risk किसी का 135 करोड़ है तो रिस्क वेट असेट कितना होगा, मतलब क्या है उसका रिस्क वेट कितना होगा। आपको पता है कि जो रिस्क वेट है वो आपको 9% रखना है। अब 9% जो है वो यदि 135 करोड़ के इक्वल है तो आपका टोटल जो होगा रिस्क वेट असेट इसके लिए क्या होगा, 135 बाय पॉइंट जीरो नाइन, मतलब 1500 करोड़ आपका टोटल रिस्क वेट असेट होगा। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो कैलकुलेट करने के लिए आप यहाँ पर आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि 9% जो है हमारा कैपिटल का रिक्वायरमेंट होता है और 9% जो है वो 135 करोड़ के इक्वल है, तो 100% कितने के इक्वल होगा, 1500 करोड़ के ऊपर इक्वल होगा। वही हमारा ऑपरेशनल रिस्क होगा, ऑपरेशनल रिस्क के लिए कैपिटल रिक्वायरमेंट होगी। अब हम देखेंगे कि risk weight asset due to market risk, मतलब मार्केट रिस्क में हम रिस्क वेट असेट कैसे कैलकुलेट करते हैं। Market risk is defined as the risk of loss in on balance sheet and off balance sheet position arising from movement in market prices, मतलब मार्केट प्राइसेस के कारण जो रिस्क इन्वॉल्व होती है। मतलब क्या है कि हमने कहीं इन्वेस्टमेंट किया है और इन्वेस्टमेंट पे जो हम रिस्क कैलकुलेट करते हैं वो हमारा मार्केट रिस्क कहलाता है। इसमें दो तरह के रिस्क होते हैं, एक स्पेसिफिक रिस्क होता है जिसमें कि capital requirement of market risk in term of specific risk is for specific security for this risk range from 0.28% to 56.25% depending upon the level of compliance of regulatory capital requirement। मतलब यह क्या है कि जितने भी हमारे इन्वेस्टमेंट होते हैं वो सारे इन्वेस्टमेंट, इस इन्वेस्टमेंट में एक रिस्क डिफाइन कर दी जाती है कि आपने यदि इस तरह इस जगह पे किया है, यदि उस, उसका कैपिटल रिक्वायरमेंट सही है और उस जगह आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको रिस्क कम होगा। यदि आप कैपिटल रिक्वायरमेंट जहां पे आपने इन्वेस्टमेंट किया उसका सही नहीं है तो वहां आपका रिस्क वेट ज़्यादा होगा। तो मार्केट रिस्क ऐसे ही कैलकुलेट करते हैं कि जहां पर कैपिटल रिक्वायरमेंट जहां हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, मान लिया जाए कि आज किसी एक बैंक ने दूसरे बैंक में इन्वेस्ट किया तो जिस बैंक में इन्वेस्ट कर रहा है उसका कैपिटल रिक्वायरमेंट यदि फुलफिल कर रहा है वो तो वहाँ उसमें रिस्क हमारे इन्वेस्टमेंट का कम होगा, लेकिन हम जहां इन्वेस्ट कर रहे हैं यदि उसका कैपिटल रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं है तो वो रिस्क वेट कम होगा। ये स्पेसिफिक रिस्क होता है और इसमें आरबीआई ने प्रिस्क्राइब किया हुआ है कि 0.28% होगा और मैक्सिमम ये zero fifty six point two five percent हो सकता है। ये डिपेंड ऑन मैच्योरिटी, इसका ड्यूरेशन पे होगा कि यदि एक साल के लिए ड्यूरेशन के लिए किया है तो कम रिस्क है, दो साल के ड्यूरेशन के लिए किया है तो ज़्यादा रिस्क है, तो ये ड्यूरेशन के हिसाब से ये डिफाइन किए गए। और दूसरा होता है जनरल मार्केट रिस्क, ये इंटरेस्ट रिस्क के कारण होता है। जनरल मार्केट रिस्क का मतलब है कि ये इंटरेस्ट रिस्क है जो पोर्टफोलियो में होता है। दोस्तों, तो इस तरह से बेसल का ये पार्ट टू मैं यहीं पर समाप्त करता हूं, ताकि वीडियो बड़ा नहीं हो इसलिए मैंने इसको यहीं समाप्त किया है। जो हमारे सुपरवाइजरी रिव्यू और मार्केट डिसिप्लिन है, इस पर हमारा लास्ट पार्ट कल ही मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा। आपको अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।